हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ECI Bulgaria T10 2024 की। आज से एक नई T10 series start हो रही है, इसके पहले मैच के बारे में, ठीक है। इस टूर्नामेंट में तीन टीमें हैं और दो दिन के अंदर इनके दस मैच के करीब खेले जाएंगे। पहली टीम है बुल्गारिया, दूसरी टीम है सर्बिया और तीसरी टीम है गिब्राल्टर, ठीक है। पहले बात करते हैं पहले मैच की जो खेला जाएगा बुल्गारिया वर्सेस सर्बिया के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है। डेट 10 अगस्त 2024 आज की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें तो नेशनल स्पोर्ट अकेडमी वसली लावास की सोफिया में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 160 से लेकर 150 का बनता है, ठीक है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो अभी जो बुल्गारिया की ECS की जो सीरीज चल रही थी वो इसी वेन्यू पर थी, ठीक है। तो उसका मैंने रिकॉर्ड लिख रखा है फिलहाल तो अभी, ठीक है। 60 मैच हुए थे उस सीरीज में, जिसमें 27 मैच जीती थी बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 33 मैच जीती थी बैटिंग सेकंड करने वाली टीम, यानी सेकंड बैटिंग वाली को थोड़ा बहुत एडवांटेज था, ठीक है। पहले बात करते हैं बुल्गारिया की, तो आप वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करें ताकि आपको दोनों टीमों के सभी प्लेयरों के बारे में डिटेल में जानकारी हो जाए, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, किसको सेलेक्ट करना है, किसको ड्रॉप करना है, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पाँच मैच होते हैं तो हम पांचों के वीडियो बनाते हैं ताकि किसी भी मैच में आपको टीम बनाने में दिक्कत ना आए। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। पहले बात करते हैं बुल्गारिया की, जिसका पहला मैच है और सभी प्लेयरों के स्टेट्स बताएंगे। पहला प्लेयर है मुख्तार ताहिरी, जिसने 40 टी टेन के मैच में 946 रन बनाए 32 की एवरेज से, 55 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 34 विकेट लिए। अभी जो सीरीज खत्म हुई थी उसमें इसने बॉलिंग बिल्कुल नहीं कराई थी, ठीक है, इसलिए खाली बैटिंग से कंट्रीब्यूट करता है। इसको अपन सेलेक्ट जब ही करेंगे जब इसका बैटिंग ऑर्डर टॉप फोर में रहेगा, ठीक है, क्योंकि टॉप फोर में रहने के चांस कम है, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर है ओपनिंग करने वाले, तो उम्मीद लगती है कि इसका बैटिंग ऑर्डर लेट आएगा। अगर टॉप और फोर में खेलेगा तो अपन इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद है कुशल किशन कुमार, जिसने 32 मैच में 850 रन बनाए, उनचालीस की एवरेज से 3 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 0 विकेट लिए। इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओपनिंग ही बैटिंग करता है, ठीक है, और बढ़िया स्ट्राइक रेट से रन बनाता है, इसलिए बिल्कुल आपको पिक करना है। इसके बाद है मनन बसीर, जिसने उनचालीस मैच में 824 रन बनाए 33 की एवरेज से। यह भी अपनी टीम के लिए थर्ड या चार पर खेल रहा था, फर्स्ट डाउन या सेकंड डाउन खेल रहा था, तो आज इस मैच में भी इसी पोजीशन पर खेलता हुआ दिख सकता है और इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित होगा, ठीक है। उनचालीस मैच में 824 रन बनाए, 33 की एवरेज से अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है जॉर्ज डाउलिंग, 14 मैच में 138 रन बनाए, 20 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 2 विकेट लिए।
बॉलिंग तो करवाता है लेकिन विकेट बहुत कम मिलते हैं, इसलिए फिलहाल इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। उसके बाद है वेस्ली हैरिस्टो, जिसने 17 मैच में 132 रन बनाए, 8 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 2 विकेट लिए। उसके बाद आइलो कटकराजी, जिसने अट्ठाईस अड़तीस मैच में 144 रन बनाए, 34 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 11 विकेट लिए। इसके बाद एंथनी डाउलिंग 14 मैच में एक रन बनाए, इसने 14 की एवरेज से 16 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 6 विकेट लिए टी टेन में, ठीक है। इसके बाद अगागुल अहमदुल, यह एक अच्छा ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा। उन 50 मैच में 612 रन बनाए, 27 की एवरेज से 68 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 28 विकेट लिए, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। उसके बाद ऑस्कर धूप, जिसने 14 मैच में 170 रन बनाए, 17 की एवरेज से 25 ओवर की गेंदबाजी 10 विकेट लिए। यह भी आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग दे सकता है, लेकिन खेलने खेलता है तो इंपॉर्टेंट साबित होगा। इसके बाद अली रसूल इकतालीस मैच में इक्यासी रन बनाए, 75 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इकतालीस विकेट लिए। यह भी खेलेगा तो आपको दो ओवरों की कंप्लीट गेंदबाजी देगा। इसके बाद हुजीफा यूसुफ 60 मैच में एक सौ बयालीस रन है, 104 ओवर की गेंदबाजी उनचालीस विकेट लिए। यह भी दो ओवर की गेंदबाजी दे सकता है, ठीक है। इसके बाद ईसा जायरो, जिसने 17 टी टेन के मैच में दो सौ इक्यावन रन बनाए, 18 की एवरेज से 31 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 10 विकेट लिए। इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑलराउंडर प्लेयर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करता है और स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी करता है फास्ट, इसलिए अच्छा प्लेयर है। इसके बाद प्रकाश मिश्रा तिहत्तर मैच में 1018 रन बनाए, 21 की एवरेज से 105 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तिरपन विकेट लिए। उसके बाद रोहित धीमन उनपचास मैच में दो सौ उनचालीस रन, पिचहत्तर ओवर की गेंदबाजी 29 विकेट। इसके बाद जैरिक जुगतई बयालीस मैच में 606 रन बनाए, 29 की एवरेज से 78 ओवरों की गेंदबाजी करवाते हुए 36 विकेट लिए। उसके बाद दानियल अली, जिसने 35 मैच में दो सौ उनसत्तर रन बनाए, 60 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 14 विकेट लिए। इसके बाद क्रिस हैरिस्टो लकाओ, यह भी बहुत बेहतरीन प्लेयर है, ऑलराउंडर है। सत्तावन मैच में एक हज़ार इकहत्तर रन बनाए, 36 की एवरेज से तिरानवे ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 33 विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों जबरदस्त करता है और कैप्टन वाइस कैप्टनसी का अच्छा चॉइस है। उसके बाद है डीमो नेकलोव, जिसने बयालीस मैच में 317 रन बनाए, 45 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 14 विकेट लिए। इसके बाद है दूसरी टीम, ठीक है। तो यहाँ से जो भी प्लेयर खेलेगा उसकी सबकी डिटेल आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, उसी के हिसाब से अपन प्लेयरों का सिलेक्शन करेंगे क्योंकि इस टीम में सभी प्लेयर दमदार है, ठीक है। बात करते हैं दूसरी टीम सर्बिया की, जिसका पहला प्लेयर है माइकल जोन्स, जिसके बारे में कुछ ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है अगर यह प्लेयर खेलता है। और इसकी दिक्कत यह है कि इसका नाम में थोड़ा कन्फ्यूजन है, कहीं इसका नाम माइक जोन्स आ रहा है, कहीं माइकल जोन्स आ रहा है, ठीक है। अब मैंने डेट ऑफ बर्थ दोनों में जाके चेक करे तो डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से ये वही प्लेयर है जो अपन समझ रहे हैं, जो अभी टी टेन में खेल रहा था। अभी कल इसकी टीम जीती सोफिया स्टार्स की। तो देखते हैं मेरे हिसाब से तो यही है, इसलिए मैंने इस रिकॉर्ड भी इसी प्लेयर का लिखा है, ठीक है। माइकल जोन्स ने 35 मैच में 1423 रन बनाए तेरासी की एवरेज से, ठीक है, और इक्यावन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 30 विकेट लिए। अभी जो सीरीज चल रही थी उसमें इसने लगभग 16 मैच में साढ़े आठ सौ रन बनाए थे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है और इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टनसी का चॉइस है। लोगों का ध्यान गलत लग रहा है ये प्लेयर, लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका डेट ऑफ बर्थ सेम है, ठीक है। और मैंने नेट पर भी जाके चेक करा, यह सर्बिया का ही नेशनलिटी रखने वाला प्लेयर है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल इसको पिक करना है, कैप्टन भी बनाना है। इसके बाद है एड्रिन डेनबर, जिसे सैंतालीस मैच में सात सौ अड़तीस रन बनाए, तीस की एवरेज से दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। यह भी अच्छा बैट्समैन है, साथ ही आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट भी देगा। इसके बाद है वेंटली बार्टन, जिसने अट्ठाईस मैच में छब्बीस की एवरेज से पाँच सौ पैंतीस रन बनाए, सत्रह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। विकेट कम लिए लेकिन बल्लेबाजी अच्छी करता है, इसलिए इंपॉर्टेंट साबित होगा। उसके बाद है आयो मैन एजगी, जिसने छः मैच में पचास रन बनाए, छः ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, साथ ही गेंदबाजी भी करवा सकता है, इसलिए ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है निमोंजा जुमोंजिक, जिसने तेईस मैच में बीस रन बनाए, बीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बारह विकेट लिए, ठीक है। बॉलिंग थोड़ी कम करवाता है, ट्राई करना हो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद है सोलबदन टॉसिक, ठीक है, जिसने बारह मैच में इकतीस रन बनाए, बारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए, बॉलिंग कम करवाता है। उसके बाद है वोकासिन जोमोनिजिक, जिसने तेईस मैच में पच्चीस रन बनाए, पैंतीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठारह विकेट लिए, दो ओवर की कंफर्म गेंदबाजी देगा, इसलिए ट्राई करना है आपको। उसके बाद है रहमान अदीमी, जिसने छः मैच में एक रन बनाया, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया है। उसके बाद है बुगन डू, डूकिक, जिसने उन्नीस मैच में इक्कीस ओवर की गेंदबाजी करवाई है, टी टेन में आठ विकेट लिए। इसके बाद है मजीता सैरनिक, जिसने नौ मैच में जीरो रन बनाए, तेरह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए, बॉलिंग करवा सकता है खेलेगा तो। और बाकी के जो इस टीम के तीन प्लेयर हैं, इनके रिकॉर्ड फिलहाल अभी तक मेरे को मिले नहीं है, जैसे ही मिलते हैं मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, ठीक है। और यह टीम थोड़ी वीक दिख रही है पहली टीम के मुकाबले, सिर्फ एक दो प्लेयर अच्छे, ऊपर के तीन player Michael Jones, Andrin Denver, Vently Barton, और नीचे से देखें तो एक प्लेयर नजर आ रहा है मेरे को वी जुमोंजिक, ठीक है। इन चार प्लेयरों का आपको ट्राई करना है, ठीक है। बात करते हैं डेमो टीम की, तो दोनों ही टीमों के स्टेट्स के मुताबिक डेमो टीम बना रखी है। विकेट कीपर सेक्शन से तीन प्लेयर लिए, एडिन डेनबर, मनन बसीर, कुशल किशन कुमार। बैटिंग सेक्शन से क्रिस लकाओ और एम ओयो, ठीक है। इसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन से Jerick Juktai, Valentini Barton, V Zimonjic, Michael Jones, इसके अलावा ए अहमदुल और अली रसूल, ठीक है। कैप्टन मैंने बनाया माइकल जोन्स को, जैसा मैंने वीडियो में बोला था, ये एकलौता इस मैच में कैप्टनसी का चॉइस है, ठीक है। और वाइस कैप्टन क्रिस लकाओ को बनाया है। तो फिलहाल के लिए आप यार डेमो टीम सेव कर लो, डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। दिन के पाँच मैच होते हैं तो हम पाँचों के वीडियो बनाते हैं। और इस सीरीज के अलावा बारह तारीख से इटली की रोम की सीरीज हो रही स्टार्ट हो रही है टी टेन की, तो हम उसको भी कवर करेंगे। और आपको पता ही है नई टी टेन की सीरीज होती है तो प्लेयरों को स्टेट ढूंढने में कितनी दिक्कत होती है, तो हम आपको उस सीरीज के सब प्लेयरों के स्टेट लाएंगे और आपके लिए वीडियो बनाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपको अच्छी खासी टीम बनाने में हेल्प मिल सके। ठीक है, धन्यवाद।